हलो गाईज, वेलकम वन सब्सक्राइब निफ्टी और बैंक निफ्टी अनलिस आज एक चौपी डे मार्केट में देखने को मिला विकली एकस्पाइरी का दिन था निफ्टी उपरी लेवल पे एक चौपी मूव हमें देखा रहा था पूरा दिन तो यहां पर जो हमने कल लेवल्स फाइंड आउट किया थे, सेकंड टार्गेट के पास ही निफ्टी इंडेक्स ओपन हुआ, एक्जक्ट ब्रेकाउट लेवल का सपोर्ट लेके बाउंस बैक हुआ, और उपरी लेवल पे एक कंसॉलिडेशन फेज में यह ट्रेड हो रहा था हाला कि निफ्टी 100 पॉइंड पॉइंड अप था लेकिन ट्रेडिंग ओपॉर्चुनिटी यहां पर मेलना काफी वहाज मुश्किल था, तो यह कल के आनलीसिस का रिव्यू ताई, अभी कल के लिए क्या इंट्राडे लेवल से हो सकते हैं उसको ऐडेंटिफाइ करेंगे, एक बार डेली चार्ट को देख लेते हैं निफ्टी इंडेक्स के, यह निफ्टी इंडेक्स का डेली चार्ट है, जैसे कि हमने RSI और प्राइस एक्शन को यहां पर आइडेंटिफाइ किया था, इसमें जो बीहेवियर है, जैसे यह 7200 के जोन में आ जाता है, उपर प्राइ 33.6% का यह जो लेवल है, इसको सपोर्ट लेके यहां पर अभी कुछ देर हो सकता यह इस लेवल को सपोर्ट टेस्ट करें, और बाद में इस लेवल को ब्रेक करें, तो ही यहां से हम शॉर्ट पोजिशन क्यारी कर सकते हैं, और अगर उपर जाता है, तो इसको आल टाइम हा आए लेवल के ऊपर सस्तेन ना करें, तब तक ओवरनाइट पोजिशन क्यारी कराना रिस्क हिसाबिक हो सकता है, यह डेली चार्ट था, अभी 60 मिनिट के चार्ट में चलता है, इंट्राडे लेवल को आइडेटिपाई करेंगे, यह फिर से एक बार 20 EMA के आकर ऊपर आकर य एक positive sign है, क्योंकि uptrend का जो scenario होता है, वो short term, mid term, long term, moving averages की ऊपर अगर stock या फिर कोई index trade करता है, तो इसे uptrend में है, ऐसा कहा जाता है, तो अभी यहाँ पर अगर nifty index, यह जो दो red candles दिख रही है, बड़ी candles, इसके ऊपर अगर sustain होता है nifty index कल, यानि अपते का last trading session है, 15,777 के अगर sustain होता है, तो ही intraday के लिए हम यहाँ पर by position बना सकते है, और अभी हमारा first target होगा, 15,795, यह हमारा first target होगा, और second target होगा, 15,812, यह हमारा second target होगा, और अगर towards south की तरह पाता है, तो आज जहाँ पर हमारा second target था, अपने five minute की chart में अभी देखा होगा, दो बार resistance phase किया तो जो आज second target का level था हमारा, वो कल हमारा होगा breakdown level, यानि 15,690, इस level को अगर break करें comfortably, तो ही intraday के लिए हम यहाँ पर short position मना सकते है, और तो अभी हमारा first target होगा, 15,672, यह हमारा first target होगा, और second target होगा, 15,653, यह हमारा second target होगा, तो यह nifty के level से कल के लिए, यानि 11th June, अभ bank nifty का five minute का chart है, पूरा दीन, almost एक बजे तक, यह एक consolidation way में trade कर रहा था, और एक बजे के बाद यह जबर्गस move आई, तभी first target जो हमने कल identify किया था, अचीवड हुआ, second target भी अचीवड हुआ, तो bank nifty में भी काफी accurate levels अभी होगा, 60 minute में चार्ट पर चलते, कल के लिए का intraday level सोच सकते है, उसको identify करेंगे, इसे हमने 60 minute के chart में convert कर देखा हूँ, अभी आग देख सकते है, exact जो है, यह 50 EMA के line है, blue line जो है, वो 50 EMA के line है, exact इसी level के पास आके यह close हुआ, तो अभी इसके ऊपर, अगर चला जाता है, तो यह जो red candle है, strong red candle आप देख रहे, इसी जगे पे इसने last swing low बनायता है, past में, तो हो सकता है, यह level अभी resistance का काम करे, तो इस level के ऊपर sustain होने दे, bank nifty को, तो यह intraday के लिए हम buy position बना सकते है, और तभी हमारा first target होगा, 35 282, यह हमारा first target होगा, और second target होगा, around 35 33, 344, यह हमारा second target होगा, ठीक है, और अगर 2800 की दरफ आदा है, तो यह जो level है, यहाँ पर swing low बनाया है, यह देखे, यहाँ से support लेके bounce back हुगा था, दो दिन पहले, तो हो सकता है, फिर से इस level के पास यह support दूनने की कोशिच करे, तो इस level को comfortably break होने दे, 35 13, तो यह intraday के लिए हम यहाँ पर shot position बना सकते है, और तभी हमारा first target होगा, 34 950, यह हमारा first target होगा, और second target होगा, around 34 891, यह हमारा second target होगा, तो यह nifty और bank nifty के intraday level से तल के लिए, वीडियो अच्छा लगा हो, तो like जो उर्दा जीजे, so thank you very much and happy giving.